नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज़ 28 में और आप देख रहे हैं बात खेल की। मैं हूं आपके साथ अलका। बात खेल की, जहां हम बात करेंगे खेल जगत से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों के बारे में। और आज के वीडियो में हम बात करेंगे ipl से जुड़ी एक बहुत बड़ी खबर के बारे में, जिस खबर को सुनने के बाद CSK के फैंस को और धोनी के फैंस को काफ़ी बड़ा झटका लग सकता है। जी हाँ, आपने सही सुना। ipl 2022 में दो नई टीमें जुड़ने वाली हैं। पहली टीम है लखनऊ और दूसरी टीम है अहमदाबाद। ये दोनों टीमें ipl 2022 में खेलेंगी। इन दो नई टीमों को जुड़ने के साथ ipl का मेगा ऑक्शन भी होने वाला है। ipl मेगा ऑक्शन होने से पहले ही CSK की तरफ से खबर आती है कि अब CSK धोनी को रिटेन नहीं करेगी। इस पर CSK के मालिक N Srinivasan का कहना है कि इस साल CSK धोनी को रिटेन नहीं करेगी, ऐसा उन्होंने खुद कहा है। उन्होंने कहा है कि धोनी एक निष्पक्ष और सफल खिलाड़ी हैं। धोनी का कहना है कि CSK की टीम उन पर पैसे ज़्यादा खर्च ना करे और उन्हें रिटेन ना करे। अब देखने वाली बात ये होगी कि CSK में अगर धोनी नहीं रहते हैं तो CSK का कप्तान कौन होगा। इसके दो नए दावेदार नजर आ रहे हैं। पहले हैं ऋतुराज गायकवाड़ और दूसरे हैं रविंद्र जडेजा। अब देखने वाली बात ये होगी कि कौन सा प्लेयर CSK का नया कप्तान होता है। CSK के नए कप्तान को जानने के लिए देखते रहिए न्यूज़ 28। नमस्कार।